Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम कृषि यानी agriculture के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक देखेंगे जो high court R O A R O के लिए तो इंपॉर्टेंट होंगे ही, क्योंकि उसमें कॉन्सेप्ट पूछा जाता है सीधे और ज़्यादा फैक्ट नहीं पूछे जाते हैं। तो high court R O A R O के लिए इंपॉर्टेंट है और बाकी यूपी के जितने एग्जाम है जहाँ कृषि पूछी जाती है ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले कुछ बेसिक चीज़ें देख लेते हैं। भारत एक कृषि प्रधान देश है, ये सभी को पता है, क्योंकि इसकी 55% से ज़्यादा जनसंख्या कृषि पर निर्भर है। और इस बार कृषि का योगदान कितना रहा जीडीपी में, तो कृषि का योगदान था 9.1%। फिर अगली बात जो है, सस्य गहनता किसे कहते हैं। ये सस्य गहनता नाम से थोड़ा, अ, भारी भरकम शब्द र-, लग रहा है, इसलिए कन्फ्यूज़न होता है एग्जाम में। इसे इंग्लिश में बोलते हैं इंटें-, इंटेंसिटी ऑफ क्रॉपिंग, मतलब क्रॉप की इंटेंसिटी कितनी है। इसका अर्थ क्या होता है कि एक खेत में एक वर्ष में कितनी फसलें ली जाती हैं। मतलब एक खेत है हमारे पास, मान लीजिए 10 हेक्टेयर खेत है, तो आधे टाइम पे हमने उसमें चावल बो दिया, मतलब धान बो दिया। उसके बाद जो बाकी के 6 महीने बचे या 4 महीने बचे उसमें हमने गेहूं की खेती कर ली, तो हमारा जो टोटल उसका प्रोडक्शन हुआ वो ज़्यादा हुआ। हमारे 10 हेक्टेयर से ज़्यादा, लगभग 16 हेक्टेयर के लगभग हमारा प्रोडक्शन हुआ। तो हम ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें, जितनी खेती हम करेंगे एक साल में, हम जितनी तरह की फसलें उसमें उगा लें उतना ही हमारा फ़ायदा होगा। इसी को बोलते हैं सस्य गहनता। इसका एक फार्मूला होता है सस्य गहनता का, तो एग्जाम में पूछा जा सकता है। सस्य गहनता इक्वल टू होता है कुल बोया गया क्षेत्र अपॉन शुद्ध बोया गया क्षेत्र इंटू हंड्रेड। तो ये फार्मूला हमें याद रखना है। फिर अगली बात जो है, सस्य गहनता का अनुपात जितना अधिक होगा, मतलब ये जो रेशियो है जितना अधिक होगा, भूमि, भूमि उपयोग की क्षमता भी उतनी अधिक होगी। जितना ये सूचकांक अधिक होगा उतनी ही भूमि उपयोग की क्षमता भी अधिक होगी। और सस्य गहनता को इंक्रीज़ करने वाले, बढ़ाने वाले कारक कौन-कौन से हैं, किससे सस्य गहनता बढ़ेगी, तो हम जि-, जितना अच्छा बीज यूज़ करेंगे जो जल्दी समय में पक जाए तो हम दूसरी खेती कर सकते हैं। तो अच्छे बीज, अच्छा बीज होना चाहिए, सिंचाई की व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए, उर्वरक अच्छी होने चाहिए और कृषि यंत्रीकरण होना चाहिए, मतलब, अ, हमारे पास यंत्र होने चाहिए खेती करने वाले। कीटनाशक दवा का यूज़ होना चाहिए, मतलब एक लिमिट में कीटनाशक दवा का यूज़ करेंगे तो उससे हमारी खेती को फ़ायदा होगा और सस्य गहनता इंक्रीज़ होगी। तो ये सभी कारक हैं, इसमें से पूछा जा सकता है इनमें से कौन से कारक सस्य गहनता को बढ़ाने में यूज़ नहीं होते हैं, तो ये सभी यूज़ होते हैं। इसके अलावा कुछ आता है जो उसको डिक्रीज़ करता है सस्य गहनता को, तो वो आप ऑप्शन मार्क करेंगे। नेक्स्ट है वारित संवर्धनीय पद्धतियाँ, उनकी उपयोगिता और ससंगति। तो ये शब्द थोड़े कठिन है तो इसे इंग्लिश में देख लेते हैं। Selected cultural practices, their utility and relevance, मतलब जो जो जिस तरह की खेती की जाती है जिससे हमारी संवर्धनीयता बढ़े, मतलब कौन-कौन सी चीज़ें ऐसी की जाएँ जिससे भूमि की यूटिलिटी बढ़े और उसका रिलेवेंस बढ़े।
तो सबसे पहली चीज़ जो की जाती है वो है परती भूमि, जिसे कहते हैं फैलो लैंड। इसका परती भूमि कब छोड़ी जाती है? जब एक फसल लगातार बोई जाती है तो भूमि की उर्वरता शक्ति कम हो जाती है, इसलिए कुछ दिन के लिए खेत को खाली छोड़ देते हैं। इसे कहते हैं परती छोड़ना, जिससे ऑटोमेटिक जो भूमि है वो रिकवर होती है और उसकी उत्पादकता बढ़ती है। दूसरा है सस्यावर्तन, जिसे कहते हैं क्रॉप रोटेशन। मतलब अगर एक बार कोई कृषि की गई, मान लीजिए एक खेत में बार बार हम गेहूं की फसल उगाते हैं तो उस खेत में, या फिर कोई भी खाद्यान्न उगाते हैं तो उसमें नाइट्रोजन वगैरह की मात्रा और और दूसरे जो तत्व होते हैं उनकी मात्रा कम होने लगती है। तो उसके बाद में हमें कोई दाल वाली फसलें उगा देनी चाहिए उसमें, जिससे नाइट्रोजन की मात्रा में वृद्धि हो। कोई भी फलीदार अगर फसल बोई जाती है तो उससे नाइट्रोजन की मात्रा में वृद्धि होती है। तो ऐसे बदल बदल के हमें खेतों में फसल बोनी चाहिए। फिर तीसरा है मिश्रित शस्य यानी मिश्रित खेती, जिसे कहते हैं मिक्स्ड क्रॉपिंग। इसका क्या मतलब होता है कि किसी खेत में हम एक से ज़्यादा फसल एक साथ बो दें। जैसे आपने देखा होगा कि गेहूं और सरसों एक साथ बोया जाता है, गेहूं और जौ एक साथ बोया जाता है, तो ये सभी कहलाते हैं मिश्रित सस्य या मिक्स्ड क्रॉपिंग। तो मिश्रित सस्यन के फ़ायदे क्या हैं कि इससे जैसे दो चीज़ बोई गई, गेहूं और सरसों, तो दोनों के पकने की जो पकने का टाइम होता है वो अलग-अलग होता है और दोनों मृदा से अलग-अलग तत्व ग्रहण करते हैं, तो इसलिए किसी चीज़ की कमी नहीं होती है, बैलेंस बना रहता है। तो ये सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। तीनों तरह की कृषि, तीनों तरह की जो पद्धतियां हैं इनका यूज़ भूमि की उर्वरता को बढ़ाने के लिए किया जाता है। फिर अगली जो बात है कि गेहूं और जौ को अगर एक साथ उगाया जाता है तो इसे क्या बोलते हैं? गोजई। अगर गेहूं और चना को एक साथ उगाया जाता है तो इसे गोचनी बोलते हैं। जौ और चना को एक साथ उगाने को बेझड़ बोलते हैं। तो ये तीनों चीज़ें याद होनी चाहिए। फिर ये इंपॉर्टेंट चीज़ देख लेते हैं, खरीफ, रबी और जायद तीन तरह की फसलें होती हैं। खरीफ में क्या क्या आता है? चावल, कपास, बाजरा, ज्वार, मक्का, अरहर। देखिए गेहूं चावल याद रहेगा, कपास याद रखना है हमें, कपास, बाजरा, ज्वार, मक्का, अरहर, ये सभी खरीफ में आते हैं। और रबी में कौन सा आता है? गेहूं। गेहूं के साथ सरसों बोई जाती है, जौ भी बोई जाती है तो ये भी रबी में आएगी। और चना और तोरई ये सभी रबी में आते हैं। जायद में कौन सा आता है? सब्जियां, फल और चारे। फिर देख लेते हैं कि इनकी उपज की दशाएं क्या क्या हैं। तो गेहूं की उपज की दशाएं क्या हैं, तापमान कितना होना चाहिए, एग्जाम में पूछा जाता है। पकते समय टेन डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान होना चाहिए, पकते समय पंद्रह से बीस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान हो जाता है। जो लोग ग्रामीण एरिया में रहते हैं उन्हें पता है कि गेहूँ किस मौसम में बोया जाता है, तो वो तापमान को उसी हिसाब से आप एडजस्ट करके लिख दीजिएगा। और ऑप्शन वही वाला सही होगा अगर आपको ये रटा ना हो, मतलब पंद्रह से बीस डिग्री सेंटीग्रेड। वर्षा कितनी होनी चाहिए? पचहत्तर सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होनी चाहिए और सौ सेंटीमीटर से ज़्यादा इसे नहीं होना चाहिए। जहाँ पे ट्वेंटी सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होती है वहाँ पे भी गेहूँ की पैदावार अच्छी हो जाती है अगर सिंचाई वगैरह प्रॉपर मिलती रहे।
फिर चावल आता है, चावल की उपज की दशाएं सबसे ज़्यादा हमारे यहाँ जो चावल खाद्यान्न में सबसे ज़्यादा चावल होता है। उपज की दशाएं क्या हैं? तापमान होना चाहिए कम से कम ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड और पकते और बढ़ते समय चौबीस से सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड तक तापमान होना चाहिए। वर्षा एक सौ पच्चीस से दो सौ सेंटीमीटर सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होनी चाहिए, एक सौ पच्चीस से दो सौ। और गेहूं के लिए पचहत्तर से सौ तक वर्षा की मात्रा थी। नेक्स्ट है गन्ने के लिए ग्यारह से बारह माह में पकता है गन्ना, तो इसमें सभी तापमान आ जाते हैं। ये ग्यारह महीने बारह महीने अगर कोई फसल बोई जा रही है तो उसमें तापमान में वेरिएशन होता रहेगा। तापमान ट्वेंटी से ट्वेंटी से थर्टी सेंटीग्रेड औसत तापमान होता है। फिर वर्षा कितनी होनी चाहिए? सौ से डेढ़ सौ सेंटीमीटर, वर्षा इसमें ज़्यादा होनी चाहिए, सौ से डेढ़ सौ सेंटीमीटर। फिर आता है जहाँ पे अच्छी वर्षा होती है वहाँ पे गन्ने की पैदावार अच्छी होती है या फिर इसे सिंचाई की ज़्यादा आवश्यकता होती है, जैसे कि धान में होती है। फिर चाय की बात करेंगे तो इसमें तापमान होना चाहिए पच्चीस से तीस डिग्री सेंटीग्रेड। ये उष्ण और शीतोष्ण दोनों कटिबंध मतलब जो होते हैं, जो दोनों मौसम में होता है ये चाय। और वर्षा कितनी होनी चाहिए? दो सौ से ढाई सौ सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होनी चाहिए। मतलब चाय के लिए वर्षा की बहुत अधिक आवश्यकता होती है, लेकिन अगर इसकी जड़ में वर्षा इकट्ठा हो जाए तो इसकी जो झाड़ियाँ होती हैं, मतलब जो चाय के बागान होते हैं वो सड़ जाती हैं, मतलब झाड़ियाँ ख़राब हो जाती हैं। तो जड़ों में नहीं इकट्ठा होना चाहिए पानी, इसीलिए इसे ऊंचाई पे उगाते हैं जिससे सारा पानी बह जाए। पानी की आवश्यकता होती है लेकिन जड़ों में नहीं जाना चाहिए, ज़्यादा रुकना नहीं चाहिए। फिर आता है कहवा। चाय सबकी पैदावार सबसे ज़्यादा कहाँ होती है? तो सबसे नंबर एक पर आता है असम और उसके बाद पश्चिम बंगाल, इसके अलावा दक्षिण भारत में भी चाय के बागान पाए जाते हैं। कहवा, कहवा में तापमान कितना होना चाहिए? पच्चीस पंद्रह से अट्ठाईस डिग्री सेंटीग्रेड और फिर वर्षा होनी चाहिए एक डेढ़ सौ से दो सौ सेंटीमीटर। और ये ऊंचाई पे ये भी पाए जाते हैं, छः सौ से एक हज़ार मीटर ऊंचाई पर सब पाए जाते हैं कहवा। और सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? कर्नाटक में। दो तरह की कॉफ़ी इंडिया में होती है, रोबस्टा और अरेबिका। फिर कुछ चीज़ें हैं जो अभी हाल में ये अग्रिम अनुमान आए हैं फसल उत्पादन के दो हज़ार बीस इक्कीस में। कुल खाद्यान्न कितना अनुमान रखा गया है? तीन सौ आठ point six five million ton, और ये कितना बढ़ा है? Ten point one four million पिछले वर्ष से ये बढ़ा है मिलियन टन। कुल टोटल खाद्यान्न, ये आपको अंक याद रखने हैं, तीन सौ आठ पॉइंट सिक्स फाइव। और चावल, चावल का कितना उत्पादन है? एक सौ बाईस मीट्रिक टन मिलियन टन, और गेहूँ एक सौ नौ, दलहन पच्चीस पॉइंट सेवन टू मिलियन टन। फिर आता है मोटे अनाज fifty one point one five million ton, गन्ना तीन सौ निन्यानवे पॉइंट टू फाइव। इसमें बस इंपॉर्टेंट वाली चीज़ें हैं। सबसे ज़्यादा यहाँ पर चावल एक सौ बाईस मिलियन टन, टोटल खाद्यान्न तीन सौ आठ, गेहूँ एक सौ नौ, मोटे अनाज इक्यावन पॉइंट वन फाइव, दलहन आता है पच्चीस दशमलव सात दो, गन्ना तीन सौ निन्यानवे पॉइंट टू फाइव।
और इस बार तिलहन पे ज़्यादा फोकस किया गया है, तो सरसों के लिए एक लक्ष्य रखा गया है जो इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। 2025-26 तक 17 मिलियन टन इसे करना है सरसों का उत्पादन। तो ये सीमा इम्पोर्टेंट है, 2025-26 तक करना है। इसके अलावा कुछ कॉन्सेप्ट पूछे जाते हैं जो high court R O A R O वगैरह के एग्जाम में या यूपी पीसीएस में ये कॉन्सेप्ट पूछे जाते हैं। भारतीय कृषि की समस्याएं क्या हैं, या फिर अगर आप ये यूपी पीसीएस मेंस भी देने वाले हैं तो ये पॉइंट्स अगर डालेंगे, इसमें हेडिंग में आपको एक्स्ट्रा लिखना होगा, लेकिन ये पॉइंट्स आप डाल सकते हैं। भारतीय कृषि की समस्याएँ क्या क्या हैं। जीवन निर्वाह कृषि है यहाँ पर, मतलब बस लोग पेट पालने के लिए कृषि करते हैं। दूसरा है कृषि पर जनसंख्या का भारी दबाव है, तो ये ऑप्शन में दे दिया जाता है इनमें से कौन सा कारक भारतीय कृषि की समस्या में शामिल नहीं है, तो ये ये सभी चीज़ें शामिल हैं। कृषि जोतों का आकार छोटा होना, मतलब छोटे छोटे खेत हैं, जो पैतृक संपत्ति लोगों को मिलती है वो बढ़ती जाती है, धीरे धीरे छोटी हो जाती है। और सीमांत, इसमें कुछ चीज़ें आपको याद रखनी है। सीमांत किसान किसे कहते हैं? जिनके पास एक हेक्टेयर से कम खेत होता है। छोटे किसान एक से दो हेक्टेयर जिनके पास खेत होता है। फिर अर्ध मध्यम में दो से चार हेक्टेयर। बड़े किसान वो होते हैं जिनके पास दस हेक्टेयर से ज़्यादा खेत होता है। तो ये सभी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सीमांत एक हेक्टेयर से कम और बड़े दस हेक्टेयर से ज़्यादा। फिर आता है भूमि का असंतुलित वितरण, ये भी एक समस्या है भारत की कृषि की। भूमि का असंतुलित वितरण, जिसके पास ज़्यादा भूमि है उसके पास बहुत ज़्यादा है, जिसके पास कम है उसके पास बहुत कम है, तो असंतुलित वितरण है। मिट्टी की उपजाऊ शक्ति का कम होना, तो उपजाऊ भी मिट्टी कम है कहीं कहीं पर, और उसको उपजाऊपन को बढ़ाने के लिए हमारे पास साक्षरता भी उतनी नहीं है, उतना जागरूकता नहीं है जिससे मिट्टी को उपजाऊ बनाया जा सके। मृदा अपरदन होता है, ये चा चारा गाह से सबसे ज़्यादा मृदा अपरदन किससे होता है? तो चारा गाह से होता है, पशु चारण से होता है, और पेड़ कट रहे हैं तो इन सभी से मृदा अपरदन होता है। सिंचाई का सुविधा, सिंचाई की सुविधाओं का अभाव है, मतलब एक प्रॉपर तरह से सिंचाई नहीं हो पाती है। किसी एरिया में तो अच्छी सिंचाई है लेकिन हर जगह सिंचाई की भी सुविधा का अभाव अभाव है। निम्न स्तरीय प्रौद्योगिकी का प्रयोग, मतलब ज़्यादा विकसित जो टेक्नोलॉजी है उनका यूज़ नहीं किया जाता इंडिया में। फिर श्रम प्रधान कृषि है, मतलब एक घर के सभी लोग कृषि में लग जाते हैं तो श्रम उत्पादकता कम हो जाती है, तो श्रम प्रधान कृषि है, ज़्यादा मशीनरी का यूज़ नहीं होता। किसानों का रूढ़िवादी और भाग्यवादी होना, लोग मानसून पर निर्भर रह जाते हैं या फिर खेती जैसी हो रही है वैसी भगवान ने जैसा चाहा वैसा होगा, कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना चाहते एफर्ट। प्रति हेक्टेयर उपज का कम होना, मतलब सभी चीज़ें कम होंगी, अच्छे बीज नहीं होंगे, अच्छी मिट्टी नहीं होगी तो प्रति हेक्टेयर उपज वैसे ही कम हो जाएगी। फसलों की बीमारियां तथा कीड़े कीड़े लग जाते हैं तो कुछ लोगों को कीटनाशक कौन सा यूज़ करना है ये भी नहीं पता होता। फिर है फलीदार तथा चारे की फसलों की कमी, ये वाले क्षेत्र कम है, फलीदार फसलें कम बोई जाती हैं, ज़्यादातर खाद्यान्नों पे फोकस किया जाता है, गेहूं चावल पे।
और चारे वाली खेती नहीं की जाती, मतलब पशुपालन को बढ़ावा देने के लिए कोई काम नहीं किया जाता, मतलब अलग से चारा नहीं बोया जाता। अगर अलग से चारा बोया जाएगा तो हमारे पशु भी अच्छे होंगे, तो दोनों चीज़ बैलेंस बना रहेगा, कृषि और पशुपालन। फिर सरकारी नीतियाँ भी इतना इफ़ेक्ट नहीं डाल पाती हैं। कुछ अच्छी नीतियाँ चल रही जैसे एमएसपी वगैरह और जो अभी किसान सम्मान निधि योजना, ये सभी चल रही हैं, लेकिन अभी उस तरह से इसका बेनिफिट नहीं देखा गया है कि कृषि को बढ़ावा मिले। फसलों के विक्रय एवं भंडारण संबंधी समस्याएं हैं, मतलब अगर ज़्यादा किसी चीज़ का उत्पादन हो जाता है तब भी दिक्कत हो जाती है, उसके भंडारण के लिए जगह नहीं है, कोल्ड स्टोरेज नहीं है, तो ये सभी हमारे यहाँ की समस्या है इंडिया की। इसके अलावा प्रशिक्षण का भी अभाव है, तो लोगों को सही चीज़ें पता नहीं होती कौन सा फर्टिलाइज़र कब डालना है, हमारी मिट्टी में किस चीज़ की कमी है। किसानों की गरीबी और कर्जा, मतलब गरीबी होती है तो इसीलिए बहुत सारी चीज़ें अगर पता भी होती हैं तो लोग खरीद नहीं पाते और उनके ऊपर कर्जा भी हो जाता है, कर्जा की भी समस्या है। लोग किसान जो हैं महाराष्ट्र साइड के, आंध्र प्रदेश साइड के किसान आत्महत्या करते हैं। अतार्किक भूधारण, मतलब जो बैलेंस है भूमि का वो सबके पास इक्वल नहीं है। उपयुक्त कृषि भू उपयोग नीति का अभाव, मतलब कोई भू उपयोग की कोई नीति नहीं है सरकार की तरफ से। समाज में कृषि कार्य की निम्न प्रतिष्ठा, ये सबसे बड़ा रीज़न है कृषि को नीचे करने में, निम्न इसकी उत्पादकता को कम करने में इंडिया में। जो लोग अच्छा अपनी फील्ड में नहीं कर पाते, पढ़ने लिखने के बाद अच्छी नौकरी नहीं लगती है या फिर अच्छा बिजनेस उनका नहीं चलता है, तो वो खेती करने गांव में चले आते हैं। ऐसी हमारे यहाँ की मानसिकता है। इसको नीची निम्न दृष्टि से देखा जाता है, इसको प्रतिष्ठा का प्रश्न बना दिया जाता है कि अगर कोई खेती कर रहा है तो मतलब उसको उसको निम्न दृष्टि से देखा जाएगा। तो ये सभी समस्याएं हैं इंडिया की कृषि में। फिर आता है भारत में हरित क्रांति। विश्व में हरित क्रांति का जनक कौन किसे कहा जाता है, ये सभी को पता होगा, नॉर्मन बोरलॉग को, और इंडिया में एम एस स्वामीनाथन को। हरित क्रांति शब्द का पहली बार यूज़ किसने किया था? विलियम गॉड ने। ये नाम याद रखिए, विलियम गॉड ने। फिर हरित क्रांति की मुख्य विशेषताएं और कारक कौन कौन से हैं, तो एग्जाम में पूछा जा सकता है कि हरित क्रांति के अंतर इनमें से अंतर्गत इसमें से कौन सा नहीं आता है। तो हरित क्रांति के अंतर्गत अधिक उपज देने वाले बीजों का प्रयोग होता है और उर्वरक का प्रयोग, सिंचाई में विस्तार, कीटनाशक औषधियों का प्रयोग हुआ और आधुनिक यंत्रों का प्रयोग। बहुफसल मतलब एक खेत में जो कई सारी कृषि की जाती है, एक खेत में कई तरह की फसलें। ऋण सुविधाएं उपलब्ध कराई गई बैंकों के द्वारा, जिससे कर्जा कम हो सके, महाजनों से ना लिया जाए। फिर है मृदा परीक्षण, मृदा परीक्षण जिससे हमारे खेत में किस चीज़ की कमी है। भू संरक्षण मतलब मिट्टी का बचाव करना, जो अपरदन होता है। फिर ग्रामीण विद्युतीकरण, जिससे सिंचाई वगैरह की व्यवस्था अच्छी हो सके, गांव में अगर बिजली रहेगी तो सिंचाई की व्यवस्था अच्छी हो जाएगी। बिक्री संबंधी सुविधाएं दी गई, ई नाम वगैरह जो ई नाम पोर्टल बनाया गया है, एक मंडी है एक तरह की, ये सब बनाई गई इसमें, बिक्री सुविधाएँ दी गई, फसलों की कीमतों का निर्धारण किया गया, एमएसपी वगैरह का इसमें निर्धारण किया गया। तो ये सभी विशेषताएं रही हैं हरित क्रांति की जो हमें याद रखनी है। फिर आता है हरित क्रांति के प्रभाव क्या-क्या हुए। तो कृषि उत्पादन में वृद्धि हुई, किसानों में, किसानों की समृद्धि आई, मतलब हर जगह तो समृद्धि नहीं आई थी पर कुछ एरिया ऐसे थे जिसमें समृद्धि आई थी। खाद्यान्नों के आयात में कमी हुई, मतलब बाहर से जो हम मंगाते थे खाने की चीज़ें वो हमारे यहाँ पैदा होने लगी। पूंजीवादी खेती को बढ़ावा मिला और लाभ का पुनर्निर्देश यानी प्लॉगिंग बैक टू प्रॉफिट्स। इसका क्या मतलब होता है कि अगर जो किसान थे उन्हें जो भी बेनिफिट होता था कृषि से, उससे वो अपनी ही कृषि को इंक्रीज़ करने के लिए काम करने लगे, मतलब उसको बढ़ावा देते थे अपनी खेती को, जो भी उन्हें फ़ायदा मिलता था। उद्योगों का विकास हुआ, मूल्यों पर प्रभाव पड़ा, मतलब किसी चीज़ की, किसी भी खाद्यान्न की कीमत बहुत हद से ज़्यादा नहीं बढ़ती थी। फिर ग्रामीण रोजगार का प्रभाव, गांव में रोजगार उपलब्ध हो पाया। किसानों के विचारधारा में परिवर्तन आया, कैसे खेती की जानी है इन सभी चीज़ों में किसान रुचि लेने लगे। फिर आता है हरित क्रांति के कुछ दोष भी रहे जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। सीमित फसलें, ये बहुत कम सी, सीमित फसलों पे ही इसने फोकस किया, मुख्यतः गेहूं पर, थोड़ा बहुत चावल पर भी, दाल वगैरह जैसे कपास है, चाय, गन्ना, इन सभी चीज़, ये सभी चीज़ें इनसे दूर रही, मतलब इनसे अछूता रहा हरित क्रांति। और उसके बाद फिर है सीमित प्रदेश, इसने सीमित प्रदेश पर फोकस किया, जहाँ पे अमीर किसान थे वो अमीर होते चले गए, जैसे पंजाब वगैरह के किसान, या फिर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इसका अच्छा प्रभाव पड़ा, वहीं पूर्वी उत्तर प्रदेश जो था वो पीछे रह गया। फिर क्षेत्रीय असमानता में वृद्धि हुई, जो लोग अमीर किसान थे वो ज़्यादा पैसा लगा के अपनी जो उपज है उसको बढ़ाते गए और अमीर होते गए, और जो गरीब थे वो गरीब होते गए। फिर व्यक्तिगत विषमताओं में वृद्धि हुई, मतलब वही अमीरी गरीबी में डिफरेंसेस आए। बेरोजगारी में वृद्धि हुई, ज़्यादा मशीनरी का यूज़ होने लगा तो बेरोजगारी आई, सब चीज़ यंत्र करने लगे तो फिर मनुष्यों की आवश्यकता कम होने लगी। कृषि उत्पादन में कम वृद्धि दर, धीरे धीरे वृद्धि दर भी कम होने लगी, जो हरित क्रांति से वृद्धि दर शुरुआत हुई थी वो भी धीरे धीरे कम होने लगी, ज़्यादा कीटनाशक वगैरह के प्रयोग से। तो ये सभी इसके दोष रहे हरित क्रांति के। ये सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप हाई कोर्ट का एग्ज़ाम देते हैं तो उसमें कॉन्सेप्ट पूछा जाता है, तो इसे अच्छे से देख लीजिएगा। आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं जहाँ कृषि पूछी जाती है, वैसे यूपी के सभी एग्जाम में पूछी जाती है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much for watching Breaktime Classes.